जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं dream eleven T ten blast के बारे में। तो दोस्तों इस लीग का मैच नंबर टू होने वाला है, जो कि दोस्तों CCL vs SPK के बीच में खेला जाएगा आज रात 10 बजे। तो दोस्तों मैं इसी मैच की पांच टीम की कॉम्बिनेशन आपको इस कंप्लीट वीडियो में दूंगा, जिसके मदद से आप हंड्रेड परसेंट विनिंग कर पाएंगे फैंटेसी ऐपों में, वो चाहे हेड टू हेड हो, एस एल हो या फिर जी एल हो। तो तीनों ही फॉर्मेट में आपको जीत मिलेगी अगर आप इस वीडियो को पूरा ही फॉलो करते हैं। तो इस वीडियो को देखने से आपको पांच टीम की कॉम्बिनेशन तो मिलेगी ही मिलेगी, उसके साथ दोस्तों टी टेन जीतने की कुछ टिप्स मिलेगी जिसके मदद से आप हर टी टेन का मैच जीत सकते हैं। तो दोस्तों पूरे ध्यान से वीडियो में बने रहेंगे और हर एक पार्ट को अच्छे से समझेंगे। तो चलते हैं दोस्तों, जो मेरी पहले पांच टीम की कॉम्बिनेशन मिलेगी उसमें से जो पहला टीम आपको मिलेगा वो हेड टू हेड का कॉन्टेस्ट आपको जिता सकता है और हेड टू हेड में अच्छा पकड़ आपको बनाकर दे सकता है और ईजिली हेड टू हेड का कॉन्टेस्ट आपको जिता सकता है। साथ ही साथ दोस्तों इस टीम को आप मिनी जीएल में भी लगा सकते हैं और ग्रैंड लीग में भी लगा सकते हैं। दूसरी टीम जो आपको मिलेगी वो मिनी जीएल को डेडिकेट करते हुए बनाई जाएगी, लेकिन उस टीम को आप ग्रैंड लीग में भी लगा सकते हैं और हेड टू हेड के मुकाबले में भी लगा सकते हैं। ये तीन दो टीम यहाँ तो कंप्लीट हुई, ये दोनों टीम आपको सेफ टीम मिलेगी और थोड़ा रिस्की टीम आपको थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ टीम जो रिस्की टीम होगी उसको आप ग्रैंड लीग में लगानी है, वहाँ पर आपको फ़ायदा मिलेगा। तो ये पांच कुल कॉम्बिनेशन जो मैं आपको दूंगा उसमें से तीन या चार कॉम्बिनेशन तो पक्का ही चलेगी, पांचों कॉम्बिनेशन की मैं गारंटी नहीं लूंगा, लेकिन तीन या चार कॉम्बिनेशन जरूर चलेगी, इसकी तो परफेक्ट गारंटी है। तो आपको ध्यान से सभी टीमों को लगा लेना है और अगर आप सेफ खेलना चाहते हैं तो ये दो ऑप्शन आपके पास है ही, इन दोनों ऑप्शन में किन्हीं को आप लगा लेंगे तो आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो पहले चलते हैं दोस्तों टिप्स मैं बता देता हूँ कि टी टेन का क्या होता है। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए होंगे तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लेंगे। अगर रेगुलर जीतना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप और इंस्टाग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन हो जाएंगे और साथ ही साथ इस चैनल की बेल आइकन भी दबा लेंगे ताकि आपको हर एक अपडेट मिलते रहे और हर एक वीडियो देखकर आप इजीली विन करते रहे। टी टेन से लेकर टी ट्वेंटी से लेकर फिफ्टी फिफ्टी से लेकर टेस्ट मैचों को हर एक यहाँ पे फॉर्मेट का यहाँ पे वीडियो अपलोड होती है और ये चैनल आपको बहुत ही हेल्प करने वाली है अगर आप फैंटेसी ऐपों में कुछ अर्न करना चाहते हैं और अपना यहाँ पे लॉस कवर करना चाहते हैं या फिर यहाँ पे पैसे अर्न करना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। अब चलते हैं टिप्स के तरफ में। तो दोस्तों टी टेन में आपको एक बात ध्यान में रखना है कि आप बहुत ही जल्दी जीत सकते हैं टी टेन में, क्योंकि टी टेन के जो मैचेस होते हैं उसमें जो प्लेयर्स होते हैं उनको बहुत ही कम लोग जानते हैं और टी टेन में जो एज यूजुअल बड़े यहाँ पे क्रेडिट वाले प्लेयर्स हैं उनको आपको लेना चाहिए, क्योंकि टी टेन में ज़्यादा मौका मिलता नहीं है किन्हीं को। यहाँ पे आपको ओपनर्स बल्लेबाज, ओपनर्स बैट्समैन और दोस्तों बीच के ऑलराउंडर जो बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही इनका मौका आता है उनको लेना है और स्ट्राइकर बॉलर को लेना है ताकि आप इजीली विन कर सकें। इस टी टेन के लीग में अगर आप इस फॉलो करेंगे तो आप कहीं भी ना कभी जरूर ग्रैंड लीग जीतेंगे। और दोस्तों इसमें ग्रैंड लीग जीतना भी बहुत ही आसान होता है क्योंकि बहुत ही प्लेयरों को कोई भी नहीं जानते हैं और आपको रैंडम यहाँ पर ट्राई करते रहना है और अपनी टीमों को ज़्यादा चेंजेस नहीं करना है। एज यूजुअल जो आप हेड टू हेड या फिर एस एल की जो टीम बनाएंगे सेफ साइड वाली टीम, उसको भी आप ग्रैंड लीग में चेंज कर रख सकते हैं और उसमें एक आधी प्लेयर चेंज करना है। इसमें आपको आठ प्लेयर को एज यूजुअल सभी टीमों में रखना है जो कि बहुत ही मेन प्लेयर हैं, और जो तीन या चार प्लेयर हैं उन पर आपको रिस्क लेना है, तभी आप इसमें टी टेन में जीत सकते हैं। तो टी टेन जीतना आपके लिए बहुत ही ईजिली हो सकता है अगर आप हमारे वीडियो को फॉलो करते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, अब यहाँ पे आपको टीम्स दिखाते हैं जो आपको ईजिली विन करवा सकती है। और एक बात ध्यान में रखेंगे, जो मैं टीम दूंगा उसमें अगर इनमें से कोई प्लेयर्स नहीं खेलेंगे जो मैं टीम्स दूंगा तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा, उसके लिए बेफिक्र रहेंगे। टी टेन में प्लेयर टीम बनाना इसलिए मुश्किल हो जाता है क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो प्लेयर्स होते हैं वो परफेक्ट यहाँ पे रेडी, मतलब जो होता है जो लाइनअप आता है उस लाइनअप से पहले यहाँ पे प्रेडिक्शन करना मुश्किल है कि कौन प्लेयर्स खेलेंगे, क्योंकि यहाँ पे बहुत फ्लक्चुएशन होती है और बहुत ही प्लेयर्स चेंज होते हैं। तो आपको यहाँ पे जब मैं आप इस वीडियो को देख रहे होंगे, अगर आप टीम जब लगा रहे होंगे उस टाइम अगर लाइनअप के बाद यहाँ पे कुछ प्लेयर्स मिसिंग हो सकते हैं तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, उसके लिए आप बेफिक्र रहेंगे। तो दोस्तों ये मेरी पहली टीम है जिसको मैंने हेड टू हेड के लिए डिजाइन किया। यहाँ पे देख पा रहे होंगे एवान लुइस को मैंने कप्तान बनाया है और वाइस कप्तान देख पा रहे हैं दोस्तों वाई कैरिस को बनाया है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर सकते हैं। यहाँ पे आप रामदीन के साथ जा सकते हैं या फिर दोस्तों यहाँ पे जगेसर के साथ भी जा सकते हैं, किन्हीं बॉलर्स को भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये टीम आपको हेड टू हेड में लगानी है। जो आपके अपोनेंट होने वाले हैं वो कप्तान तो लेविस को ही बनाएंगे। इसकी दोस्तों हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि कप्तान आपके जो अपोनेंट होंगे वो यहाँ पे लेविस को ही बनाएंगे। और वाइस कप्तान में कुछ चेंजेस हो सकती है, यहाँ पे राम दयाल के साथ भी, मतलब एम दयाल के साथ भी आपके अपोनेंट जा सकते हैं, तो वो भी ध्यान में रखेंगे। हालांकि ये टीम आपको कहाँ लगानी है तो हेड टू हेड में लगा लेनी है। ये टीम आपके लिए बहुत ही बेहतरीन है, इस टीम को आप ज़रूर लगाएंगे। इस टीम को आप मिनी जीएल और ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हैं। ये मेरी दूसरी टीम है जिसको मैंने मिनी जीएल के लिए डिजाइन किया है। इस टीम को आपको मिनी जीएल में लगानी है जहाँ पे तीन चार पाँच अपोनेंट होते हैं। यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों रामदीन को मैंने वाइस कप्तान और कप्तान देख पा रहे होंगे एम दयाल को बनाया है। इस टीम में मैंने तीन ऑलराउंडर रखे हैं और तीन बॉलिंग के ऑप्शन रखे हैं, मतलब यहाँ पे छः बॉलिंग के ऑप्शन इस टीम से आपको मिलते हैं और आठ बैटिंग के ऑप्शन मिलती है। तो ये टीम भी परफेक्ट है, इस टीम से आप इजीली विन कर सकते हैं अगर आप मिनी जीएल जीतना चाहते हैं, और साथ ही साथ इस टीम को ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हैं। अब आपको रिस्की कॉम्बिनेशन दिखाते हैं जहाँ पर मैंने थोड़ा बॉलर्स को प्रेफरेंस दिया है। इस टीम में देख पा रहे होंगे कि मैंने ऑलराउंडर रखे हैं जो बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही बखूबी करते हैं, और यहाँ पर देख पा रहे होंगे सात मैंने बॉलिंग के ऑप्शन रखे हैं और आठ बैटिंग के ऑप्शन रखे हैं। तो ये टीम भी बहुत ही बेहतरीन है, अगर आप टी टेन के मैचेस को जीतना चाहते हैं तो ये टीम आपको ईजिली विन करवा सकती है। अगर इन केस यहाँ पे ओपनर्स बल्लेबाज नहीं चलते हैं और स्ट्राइकर बॉलर नहीं चलते तो थोड़े से रिस्की प्लेयरों को मैंने कप्तान और वाइस कप्तान बनाया है, इनके साथ आप जाकर ईजिली विन कर सकते हैं। तो ये मेरी तीसरी टीम होती है जिसको आपको लगानी है इस लीग में। और ये मेरी चौथी टीम है दोस्तों जिसको मैंने ग्रैंड लीग के लिए डिजाइन किया। इस टीम में देख पा रहे होंगे कि मैंने केके को वाइस कप्तान और कप्तान देख पा रहे हैं जगेसर को बनाया है। आप यहाँ पे ए फ्लिपी के साथ भी जा सकते हैं और यहाँ पे दोस्तों विलियम्स के साथ भी जा सकते हैं। आपके पास ऑप्शंस हैं, जा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा रिस्क ना लें लेते हुए इस टीम के साथ भी आप जा सकते हैं, आपको ईजिली विन हो जाएगी।
आखिरी टीम की तरफ चले दोस्तों, ये मेरी आखिरी टीम है जहाँ पे मैंने फिर से इवन लोआस को वाइस कप्तान बनाया है और कप्तान देख पा रहे हैं दोस्तों ए नेट को बनाया है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर भी सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। तो दोस्तों ये मेरी पांच कॉम्बिनेशन मैंने आपको दिखा दी है। इन केस इनमें से कोई चेंजेस होगी तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा, इंस्टाग्राम पे कर दूंगा, तो वहाँ पे जरूर जुड़ जाएंगे। तो इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं दोस्तों। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक share SUBSCRIBE जरूर करेंगे और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।